Hi friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ ये garba appropriate makeup look share करने वाली हूँ। चलिए देखते हैं मैंने कैसे ये लुक क्रिएट किया है। सबसे पहले मैं अपने लिप्स को मॉइस्चराइज कर रही हूँ by using Blue Heavens lip balm in the variant dusty rose. अच्छा है ये लिप बाम। और अब मैं एक स्ट्रोब क्रीम अप्लाई कर रही हूँ। ये Lakme की ल्यूमी क्रीम है। ये एक अच्छा ग्लो देती है और क्योंकि हम आज ग्लैमरस लुक कर रहे हैं इसलिए मैंने इस प्रोडक्ट को यूज़ किया। अब मैं अपना ट्रस्टी फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। ये काइंड एंड फ्री रेंज से है, रिमल का फाउंडेशन है इन द शेड मीडियम. अच्छा फाउंडेशन है और बहुत अच्छे से मैं ब्लेंड कर पाती हूँ, मेरे स्किन टोन को भी अच्छे से सूट करता है, इसलिए मैं इसे यूज़ करना पसंद करती हूँ। आप अपनी पसंद का कोई भी फाउंडेशन यूज़ कर सकते हैं। और ये जो फाउंडेशन है स्किन लाइक फिनिश देता है, इसलिए भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं। ये appropriate for dry skin type है। और देखिए कितना अच्छा लग रहा है मेरे स्किन पे ये फाउंडेशन। और डेफिनेटली अपनी गर्दन को ना भूलें, वहाँ पर भी हल्का सा फाउंडेशन ज़रूर से लगे। तो अब मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, रिमल का काइंड एंड फ्री कलेक्शन से ही है ये concealer in the shade medium. ये कंसीलर मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट लगा मुझे। मुझे अलग से कलर करेक्टर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और ये अच्छे से कंसील कर देता है मेरी आई के आसपास जितनी भी डार्कनेस है उसे। कंसीलर को सेट कर लेते हैं ताकि कंसीलर क्रीज ना हो। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है ये, ताकि कंसीलर क्रीज ना करे। सो आप ज़रूर से ये स्टेप फॉलो करें। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम थोड़ा सा कंटोर कर लेते हैं अपने फेस को। और मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एन वाइल्ड का contouring duo in the variant Dulce de Leche. काफ़ी अच्छा और अफोर्डेबल प्रोडक्ट है। सालों से मैं इस प्रोडक्ट को ख़रीदती आ रही हूँ बार बार क्योंकि ये बहुत अच्छा लगता है मुझे और आराम से मैं अपने जॉ को, अपने चीक बोन्स को कंटोर कर पाती हूँ। और देखिए ज़्यादा हैवीली मैं कंटोर कर भी नहीं रही हूँ, हल्का हाथ रखा है मैंने क्योंकि मुझे ऐसा ही मेकअप करना पसंद है। आप अपनी पसंद से प्रोडक्ट को अप्लाई कर सकते हैं और अच्छे से ब्लेंड ज़रूर से करें। मैं अपने आईब्रोज़ को डिफाइन कर रही हूँ by using Wet n Wild Brunettes do it better eyebrow pencil. और ये बहुत ही अच्छी वैक्सी पेंसिल है। अगर आपके पास अपने पसंद के ब्रांड की आईब्रो पेंसिल है आप वो यूज़ कर लें, ज़रूरी नहीं है आप यही वाला प्रोडक्ट यूज़ करें। आईब्रो हेयर को कुम भी कर लिया है। चलिए अब हम अपना I look करते हैं जो कि स्टार ऑफ द शो है। मैं सबसे पहले कीको के एक आई शेडो स्टिक यूज़ करके टर्कोइज कलर को पैक की और उसके बाद मैंने एक आई शेडो स्टिक जो मैंने के ब्यूटी का खरीदा था वो लगाया। उसके बाद कीको का ब्लू कलर का आई शेडो स्टिक लगाया अपने आउटर we पे। और अब मैं एक सेफोरा के पेंसिल ब्रश को यूज़ करके एजेस हैं उसको स्मच कर रही थी। अब मैं मार्स का ग्रीन कलर का एक ड्यूओक्रोम आई शेडो है वो पैक कर रही थी और अब मैं स्विस ब्यूटी का मेटालिक आई शेडो पैक कर रही हूँ। तो कुछ ऐसा दिखता है हमारा I look और सब कुछ कोहेसिव लगे इसलिए मैं अच्छे से एजेस को ब्लेंड कर रही हूँ। ये काफ़ी ईजी लुक रहा। मैंने पहले आई शेडो स्टिक्स को अप्लाई किया और उसके ऊपर मेटालिक आई शेडोज़ को, that is it. अब मैं आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। निक्स का एपिक इंक लाइनर है, ये मेरा फेवरेट आईलाइनर है और आप अपनी पसंद का लाइनर ज़रूर से अप्लाई करें। लाइनर लगाने से थोड़ा आई लुक अच्छा लगता है और ऐसा भी लगता है कितना ज़्यादा एफर्ट लगाया आपने। और आप लिक्विड लाइनर चाहें तो वो यूज़ कर लें।
मैं अब अपने वाटर लाइन पे हेक्स एक ब्लू कलर का आई पेंसिल है नायका का, वो लगा रही हूँ। अपने आधे हिस्से में ही लगाऊंगी वाटर लाइन के। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ एक ग्रीन कलर की पेंसिल जो कि मैंने एसेंस कॉस्मेटिक्स से ख़रीदी थी। और इसके ऊपर अब मैं निक्स का एक टर्कॉइज कलर का अज्यूर करके शेड आता है वो अप्लाई कर रही हूँ। और इसके ऊपर मैं मार्स का एक नॉर्दर्न लाइट ग्रीन कलर का जो आई शेडो हमने अपने लिड पे लगाया था ना, वही चीज़ मॉर्फे के पेंसिल ब्रश की मदद से अपने लोअर लैश लाइन पे लगा रही हूँ। आप देख सकते हैं ऐसा करने से बहुत अच्छा लगता है आई लुक। और अब मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, एसेंस कॉस्मेटिक्स का लैश प्रिंसेस मस्कारा है ये। और मैक का मस्कारा भी अच्छा लगता है मुझे, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। काफ़ी लोगों को मेबलिन के मस्कारे अच्छे लगते हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। लॉरियल का लैश पैराडाइज वाटरप्रूफ मस्कारा वो भी बहुत अच्छा है। तो ये सारे मस्कारे जो है आप यूज़ कर सकते हो अगर आपको फ्लटरी वॉल्यूमिनस लैशेस चाहिए और आप लैश जो फॉल्स लैशेज़ हैं वो नहीं लगाना चाहते हो मेरी तरह। तो अभी मैं के ब्यूटी का एक ब्लश लगा रही हूँ शुगर कैंडी शेड में, कोरल ब्लश है। और ऐसे आई लुक के साथ ऐसे ब्लशर्स अच्छे लगते हैं, इसलिए मैं ऐसे यूज़ कर रही हूँ। अब मैं मोयरा का सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ ताकि मेरा बेस जो है वो सेट कर लूँ मैं। और अब मैं के ब्यूटी का रोज़ी ड्यू हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ अपने high points of the face पे। और मैंने एक ऑलरेडी स्ट्रोब क्रीम लगा रखी थी, तो आज मैंने हल्का हाथ यूज़ किया है हाइलाइटर को अप्लाई करने के लिए, वरना मैंने दुर्गा पूजा मेकअप लुक में बहुत ही ज़्यादा हाइलाइटर लगा था। I absolutely loved it, but you do you. इस वाले लुक में मैंने काफ़ी हल्का हाथ रखा है हाइलाइटर को अप्लाई करने के लिए और बहुत अच्छा लगता है हाइलाइटर ऐसे ग्लैमरस लुक में, इसलिए मैंने यूज़ किया हाइलाइटर। और अब मैं अपने लिप्स को डिफाइन कर रही हूँ निक्स का वो लिप पेंसिल था इन द वेरिएंट कैंस। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ नायका का ब्रेकर लेग लिपस्टिक। और ये एसेंस कॉस्मेटिक्स की हाइड्रेटिंग न्यूड लिपस्टिक है जो कि बहुत लाइट है, तो मैंने डार्क लिपस्टिक को लाइट करने के लिए इसे यूज़ किया है। ये एक टिप है आपके लिए, आप भी ऐसा कर सकते हैं। ग्लॉस लगा रही हूँ शी ग्लैम का, और ये पिंक कलर का ग्लॉस है, कुछ ऐसा दिखता है आज का हमारा makeup look. I am in love. अब मैं बिंदी लगा रही हूँ और अब हम थोड़ा garba टच देंगे by drawing these small dots. तो बिंदी के नीचे मैंने एक छोटा सा डॉट क्रिएट किया है by using Lakme's iconic eyeliner. बहुत प्यारा पिच ब्लैक कलर का आईलाइनर है, वाटर रेजिस्टेंट है, क्योंकि जब मैं इसे धो रही थी तो ये धुल नहीं रहा था। तो या I took my makeup remover and just got rid of it. So that's that. आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, कितने अच्छे से मैंने वो डॉट्स क्रिएट कर लिए इस प्रोडक्ट की मदद से। So that was a really good thing. कुछ ऐसा दिखता है आज का हमारा मेकअप लुक। आई होप आपको ये मेकअप लुक अच्छा लगा होगा। Trust me, I absolutely enjoyed making this video for you. I hope आपको किसी तरह से हेल्प हुई हो, आपको रेफरेंस मिला हो कि ऐसा मेकअप लुक कैसे कर सकते हैं आप। अगर आप इस मेकअप लुक को रिक्रिएट करते हैं तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे टैग करना मत भूलिएगा। इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये मेकअप लुक कैसा लगा, ईजी लगा, हार्ड लगा, अच्छा लगा, नहीं लगा। And I will see you soon in my next one. Take care, bye bye.